तो जैसा कि पोषण ट्रैकर ऐप में हमेशा कुछ ना कुछ नया अपडेट आते रहता है, तो आज कुछ अपडेट नया नहीं आया है, बल्कि पोषण ट्रैकर ऐप से एक ऑप्शन को हटा दिया गया है। तो सभी सेविकाएं पोषण ट्रैकर ऐप में हम रोज़ अपना वर्क करती हैं, जैसे कि हाज़िरी बनाना हो या किसी बच्चे को ऐड करना हो या किसी लाभार्थी को डिलीट करना हो, वो सारा काम आप लोग हर रोज़ करती हैं।
जैसे कि उस पोषण ट्रैकर ऐप से उस ऑप्शन को हटा देने से अब आप लोगों को थोड़ी बहुत परेशानी हो सकती है, तो उन परेशानियों से आप लोग कैसे बचेंगे, जिसके बारे में आप सभी को इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो क्या आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ ये समस्या हो रही है हो रही है तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें।
तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं पोषण ट्रैकर ऐप में। यहाँ पे हम पोषण ट्रैकर ऐप में आ गए हैं और आज के इस वीडियो में मैंने सोचा कि आपको ये जानकारी दे दी जाए जिससे कि आपको आगे चल के परेशानी ना हो। तो जैसे कि ये दैनिक ट्रैकिंग है, यहाँ से हम लोग अपना हाज़िरी बनाते हैं। जैसे कि आज संडे है, हम लोगों ने यहाँ पे आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला गया, यहाँ पे नहीं पे क्लिक करके सबमिट कर दिए हैं।
जैसे कि हम लोग यहाँ से बैक डेट वाली हाज़िरी बना लेते थे, अब यहाँ से उस ऑप्शन को हटा दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग क्लिक कर रहे हैं, लेकिन बैक वाली डेट यहाँ पे नहीं आ रही है। तो इसका मतलब है कि अब आप लोग को बैक वाली डेट का हाज़िरी नहीं बन सकता है। तो इसमें अब क्या होगा कि अगर आंगनबाड़ी सेविका का, मैं आप लोगों से राय लेना चाहता हूं कि इस ऑप्शन को हट जाने से क्या सेविकाओं को परेशानी नहीं होगी? परेशानी ये होगी कि अगर किसी दिन सेविका का मोबाइल बंद हो जाए तो वो उस दिन का हाज़िरी कैसे बनाएगी।
तो क्या पोषण ट्रैकर ऐप से ये ऑप्शन हटाना उचित था?
और आपकी इस इस बारे में क्या राय है, आप हमें कमेंट ज़रूर करें। तो अब यहाँ पे जो ऑप्शन को हटा दिया गया है, तो अब आप लोग को यहाँ पे अप टू डेट रहना पड़ेगा, यानी कि जिस दिन आपने केंद्र खोला या जिस दिन आपको हाज़िरी बनाना है तो उसी दिन बनाना है। शाम तक आपको कैसे भी करके उस हाज़िरी को बना लेना है, क्योंकि पोषण ट्रैकर ऐप से तो इस ऑप्शन को हटा दिया गया है। अब आप लोग इसमें अप टू डेट नहीं रहती हैं, यानी कि पहले था कि आज का हाज़िरी कल बना लेंगे, परसों का हाज़िरी कल बना लेंगे, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको डेली का डेली हाज़िरी बना लेना है। अगर आपने एक दिन भी मिस किया तो आपका एक दिन का हाज़िरी छूट जाएगा। तो आशा करता हूं कि आप सभी को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। हमारी ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।